कि मोहबत की थी हमने अब मोहबत से कोई गम नहीं तुम गुजर जाओ करीब से यह भी किसी मुलाकात से कम नहीं है कि मेरा नाह में चंदुस होने और सब लोग मुझे मिस्टर शायर 1818 के थे मेरा गाड़ी नंबर और मेरा मोबेल नंबर वही है तो यह सुझा था हम में बारिष की यह मोसम की होजे से कि उसकी होजे से हमारे किसानों की क्या हालत हुई चोटे मोटे परिवार की क्या हालत हुई तो मैंने उसके पर लिखा था कि एक कुद्रत का अजिब कहर चल रहा है ना काम आ रही कोई सरकार और भगवान भी मेरा सो रहा है कि बहुत लड़ाई की हमने मंदीर मस्जिद बनाने में अगर कुछ मकान भी बना लेते तो काम आते लोगों को बचाने में शुक्रिया शुक्रिया ना जाने वो कौन सा बुरा वक्त उस परिवार पर आ गया जो पानी वाले हत्सों में अपनों से अपनों का साथ छुड़ गया ना जाने वो कौन सी गलती थी उस बाप की जिसे अपने बेटे को खोना पड़ा जो बुड़ा पे में बेटे की लाज पे उसे रोना पड़ा जिसके पास बहुत कुछ एक खोने की खातिर उसका कुछ ना गया जिसके पास बहुत कुछ एकषोने की खातिर उसका कुछ न गया जिसके लिए एक ही शकस सबकुश था उसका वो शक्ष बिछिन लिया गया एक दिन भी एक दिन भी एक से घुजर जाएंगे जो घर से बेगर होगे पतानी यह वो कहा जायंगे इसलिए कहता हूँ मिलते जूलते बाते कर लिया करो यारो अगर जो बिछड़ गए फिर दुबारा लोटके नाएंगे आज जिसने अपनी दीन रात एक करके अनाज दिया जिसने अपनी दीन रात एक करके अनाज दिया आज उसी को अनाज के खादिर दरबदर घुमना पड़ा एसा क्या लूड़ गया उस गरिक पिसन का जिसे कोने में जाके रोना पड़ा यह बुरा वक्त भी कुछ पल में निकल जाएगा होगा नया सवेरा जो उम्मीद की नई किरन लेके आएगा इसी उम्मीद को अपने दिल में जगाए रखना आप सब छोटी से गुजारी से यारो मुस्कुरा दे रोको यारो अब और एक दादा जी के लिए किताओ कि बुजर्गों के जमाने का अलगी मजा था बुजर्गों के जमाने का अलगी मजा था आज के जमाने में अपने अपनों को छोड़ देते हैं और गेरों की बास तोंकर हमें कभी ना छोड़ना कान के कच्छे धागे अक्सर अच्छे तोड़ देते हैं, ओर, बुर, शुक्रिया, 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 वक्त लगता है जिन्दगी बनाने में, जिन्दगी गुजर जाती है वक्त की रहा कोई हा में तो मैंने उस पर लिखा था कि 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 अगर शाहर में फिल दिल जलो की हो तो फिर प्यार मुभबत की बात ना तो फिर में फिल अजूरी रहती है कि अब कुछ ना कहना उसे चलो जाने दो वो खुश है तो उसे खुशी रहने दो अब उस बेवफा को क्या वफा सिखा है अगर वो बेवफा है तो उसे बेवफा ही रहने तो वो मुझसे जुट बोलकर सच चुपा रही थी शुक्रिया कि वो मुझसे जुट बोलकर सच चुपा रही थी वो बार-बार अपनी गलतिया चुपा रही थी मैंने पूछा घर में किस बात की हल चल है वो मुझसे जुट बोलकर शादी कर रही थी मैं जब उसकी शादी होती है तो मैं गया वापे कि मैं उसकी बेवफाई देखने आया हूँ मैं उसकी बेवफाई देखने आया हूँ वो किस हद तक उज़र गई ये बात समझने आया हूँ पूछा उसके शोहर ने मुझसे कौन हो तुम पूछा उसके शोहर ने मुझसे कौन हो तुम मैंने कहा बहिया सेमी फाइनल तक में ही था अब फाइनल देखने आया हूँ मैंने आ चाहे तो जितने भी आसिक बनाले पर सुन अब आएक मोहबत कीती हमने अप मोहबत से कोई गम नहीं तुम गुजर जाओ करिब से ये भी किसी मुलाकाट से कम नहीं है शुक्रिया, शुक्रिया सर, शुक्रिया